नमस्कार मैं हूँ दिपाली और अप्चलते हैं आज के कुछ खास कबरों की ओर अलियमिक व्याईता महिला की संदिक परिस्तियों में हुई मौत परिजोनान जताई हत्या के आशंका महिला एवं बालबिकास मंत्री श्रीमती मर्ती देवी ने जन समस्यां को नेरा करण के लिए जनता दरवार लगाया मैरेजगारें से चोर साथ लाट रुपे से अधिक कारमाल और नगदी से भड़ा पैख लेका हुई चमपत बड़ी जिकर मंत्री प्रजेंद्र सिंग ब्राठोर ने बड़ी जिकर अवदीकारियों और अवकारी अधिकारियों के साथ बैटक की अब समाचा विस्तार से बारिस आने से पहले सेहर में पानी निकास नालियों की सपाई जैसे काओं पर ज्यान नहीं दिया जिसका खाम्याजा आम लोगों को बुकतना पड़ रहा है मरेना जिले में सीवर लाइन का काम होने के करण कई जेगे सड़कों को खोदा गया है लेकिन उन सड़कों की मरंबत नहीं की गई है जिससे आम जन आने याने में भी परिसानी का सामना कर रहे है जिले में रिकॉर्ड 35 mm बारिस होई है परिमानसुन की पहली बारिस ने नगर निगम की सारी विवरसाओं की पोल खोल कर रख दी है आगे आने वाले समय में यह है अहलात और वी बत्तर होने वाले है मामला यह है कि यह जो नाला पाट में की विवस्था थी यह गत सरकार में शुरू होई और बड़े तेजी से काम हुए ऐसा नहीं है लेकिन जब से सरकार पल्टी तब से इसमें इतना धीराक पना इतना कम काम होना सुरू हुआ कि यह लोग जानते थे कि वरसाओं सुरू होगी और वरसाओं सुरू होते ही यह छेतर नरक बन जाएगा आज देख लीजिए पूरा चेतर नरक के रूप में पानी बरा हुआ है कहीं पानी उतरने की विवस्थर नहीं है इस से पहले गंदा पानी आ रहा था तब भी कोई चिंता नहीं ती नगर निकर प्रसासन को और अभी भी कोई ज़्यादा अच्छा पानी नहीं आ रहा हा अ अला कि विवस्था की है उनने लगे हैं लेकिन उसके वावजूद भी कोई अच्छा पानी नहीं आ रहा आज तो यह है कि अभी में जब सभापती से अनिल कुल जी से बात हुई तो उनना का वाजदाव हमारा तो कमिश्णरी चुटी लेके तीन दिन भाग गया हमारी कोई सुनता ही नहीं जब सभापती की इस्तती है उस नगर निगम में तो आम जनता की क्या इस्तती होगा नहीं समझ में नहीं आता है अब आज पहली वारिस ने और पहली वारिस है पहली वारिस बहुत है इस्तती है कि पहली टेस्ट में ही खतम हो गया मामला की क्या कारिकर होग यह तो बहुत अच्छी वात है कि बरसात मांजुना चुके हैं रात का समय तो लोगों ने मैसुस करी है लेकिन आप देख रहे हैं कि आम आदमी घरों में क्या दो चुका है हमारे घर के इस गेट से अगर पैर नीचे रखें तो दलदल में कीचर में गिरेंगे बच्चों को आने जाने में बजर्गों को मैलाओं को यहां से काभी सब दिक्कत आ रही है पूरे बाड़वासियों को और यह सहर में पूरा बाता बना हुआ है इसके लिए किसको आप दोसी माने हुए अब दोसी तो यह है कि जिसकी जिम्मेदारी बनती है नगने कम अमला जो है अगर म पांसुन आने जे पहले वह जिम्मेदारी ले और साब सभाई की विवस्ता को करें जिसे गंदगी और यह पानी बराव नहीं रहे हैं। परसाथ के पहले नारे नालिया हें, उनकी शपाई पीदी हमाना अस्वास में भाद कॉर्ण कर रहा है। उसमें अभी काम पिज में पंडू गया था, अपने वोग सभाया दिर बाति दोरा, इसमें एक इंड़ तरव की काडने हो रहा है। अब वो ठीकी समय से पनिकाज मुटा है, उसमें काम सुभू हो रहा है, बानी भराव के स्थलों का हम लोगों ने अपने इसलों के बंदम से चिन्लांगा खाया लिया है, उसमें काम हम लोगों के विदर पूड़ा करने मुटा है। सीवर का खुद्दे के कारण से हमें कहीं ही आवा गमन लोगों का नहीं हो पा रहा है सुभंता से, या इसके लिए क्या कदम उढ़ाएंगा। सीवर का तो एक टाइम बंद प्रोग्याम का प्रोड़ेक्ट है, उसमें अभी वर्त तो आनवोईंग है, अभी तक तो काम होगा है, उसमें उसे तन्ता अपने को काम होता जाता है खुदाई के बात में, उसको मूल रूप में लाने के लिए चेकेदार को प्रिक्देश है चोपर जिले के मानपुर थाने इलाके के जादेश्वर गाउं में एक यूपती के साथ दोशकरम करने और दोशकरम का वीडियो वाइरल करने के मामला सामने आया है, पुलिस ने इस मामले में एक आरूपी को ग्रफतार कर लिया है वोपर के जादेशर गाउं में दो यूपत मेंसे एक यूपत ने गाउं के एक प्रिस साल की यूपती के साथ दोशकरम किया है, तो वहीं दोशकरम करने वाले आरूपी के दोस्त ने इस दोशकरम का एक वीडियो बना लिया उसके साथ भी जबरन संबंद बनाने वाले जबरन संबंद और उससे अपने घर बुलाने का दवाब भी बनाते रहे उफ्ती ने जब इस बात के लिए मना किया तो यूवक ने दुसकर्म का वीडियो सोशल मीडिया में वाइरल कर दिया जब पूरे गाउं में वीडियो वाइरल हो गया तब उफ्ती के परजनों को इस बारे में पता चला तब जाकर उफ्ती ने सारी घटना परजनों को बताई इसके बाद उफ्ती ने परजनों के साथ थाने पहुच कर मामले की शिकायत की पुलिस ने बताया कि इसके बाद युवती ने परजनों के साथ पाउचकर मामले के शिकायत की पुलिस ने युवती की शिकायत पर दो आरोपियों में से मुख यारोपी कमल चर्मा की रिपोर्ट कराने के 12 घंटे भीतरी गिरफतार कर लिया है तो वहीं दूसरा आरोपी गिरराज चर्मा अभी फरार है लेकित जावदेश्वर गाउं हमारे थाना मानपूर के तहट आता है जहां का ये मामला हमारे प्रकाश में अभी आया है इसमें दो आरोपियो के नाम मुखे तोर पे हमारे सामने आये हैं जिनमें मुखे आरोपी कमल चर्मा और उसका सही होगी जो वीडियो बना रहा था उसका नाम गिरराज चर्मा है कमल चर्मा सवाय मादोपूर का निवासी है और गिर्राज चर्मा जावदेश्वर का ही रहने वाला है पूरे प्रक्रटन में वीडियो अभी वाइरल होने के बाद क्योंकि घटना हाला की दो से तीन महीने पुरानी बताई जा रही है परन्तो अभी इसको ब्लैक मेल की सूचना अभी हमें पुलिस को मिली थी जिस पे ततकाल जिस दिन हमारे पास रिपोर्ट आई उसी दिन हमने उसमें ततकाल कारवाई करते हैं 24 गंटे के बीतर इसमें मुख्य आरोपी को गिरफतार भी कर लिया है और शीगरी हम दूसरे आरोपी को बी इसमें गिरफतार करने वाले हैं कमल शर्मा जो है इसमें मुख्य आरोपी इसको हम लोग गिरफतार कर चुके हैं इसमें अभी तक कुछ ऐसी बातचीत भी सामने आरही है कि पहले से यूवक और यूपति का परिचे था उसी परीचे का फायदा उठाके इस घटना को इस युवक ने अंजाम दिया है और इस वीडियो का इस्तमाल मुखे तोर पे उसे ब्लैक मेल करके या अपने मित्रों का भी गलत फायदा उठाने के प्रियोजन से कही न कही इसमें दिखाई दे रहा है और इसमें जो बाकी टत्य हैं क्योंकि अभी प्रकरण गंबीर किसम का है एक आरोपि अभी भी फरार है जिसे हम ततकाल ग्रफतार करेंगे दुनों आरोपियों की ग्रफतारी के बाद इसमें सिथी और आपके सामने स्पष्ट रूप से सामने आ जाईए इसमें हमने धारा 376, 509 और 668 के तहट इसमें प्रक्रण हमने दर्च किया शहिद अमर्चंद भाठिया की स्मृति के कारिक्रम कायोजन शहिद अमर्चंद भाठिया स्मारक समीती द्वारा किया गया जिसमें वक्ताओं ने अपनी बात रखी वही अपको सिखाया इसलिए अपनी बातों को पूरी करों इसलिए अमर्चंद भाठिया जी का बंज पांटिया जी किसली चोड़ो आदर्ने हैं जदाय दंसयां करोनिया जी हमारे भी इत्वदार चुके हैं आएं वो मंत्रपना अस्तान ग्रान करें आदर्ने किट करिये कि आएं आएं यह यह जो आप ते सामने बहुत चोटी उमरता हूं और मैं जो भी सबते द्याओं अदर्न मुझसे जल्पी हो जाए तो मुझे माप चर दिया जाए तो मुझे माप चर दिया 157 में जब गवालिया रियातत ते जीवाजी राज सिंधिया जुनकी बाड़े पे मूर्ती लदी है वाड़े जब चर दोड़ की सजांती ते उस तमें अमर्चन भाड़े जरा बयंदर व्यत्ती ते वाड़े जब अधिकारियों और अपकारी अधिकारियों के साथ बैटक कर विवाग्य समिक्षा की कि अधिक अधिक बाड़े जब रेक्षा कि विवाग्य था अधिक विवी थोड़ा सा निगार अधिक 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 निग्यार आप्ड़े सब्सक्राइब तो प्रकार पर टूर्ड़े जा सकते हैं? सब ыसन मोद 5 आपी पहलों तो अच्छा है कमाखे इला के एकाति गुदान मूद कर सकते? सब आपी और से फेस्टन वहाती पहलों कि इत्रा है अस्ता प्रोड आपके पास लोग परस और तुस्वा सेमंटी में लेके नविसके अधिस में अधिया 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 है चोर फिर भारदत कर गायग हो गए और उनकी हरकत भी मेरिज गारडन से बाहर निकलने के बाद ही पकड़ में आई चोर साथ लाग रुपे से अधिक का माल और नगदी से भड़ा बैक लेकर चमपत हो गए दर असल एक पंजयी परिवार की बराद दिली से आई हुई थी और जासी ओड़ लाके के बीनस वेंकेट मेरिज गारडन में साथी एक आटम चल रहा था दूला और दूलन का परिवार साथी की रसमों को पूरा करने में बियस था इसी दोरान एक नावलिक लड़का भी मेहमानों के बीच आकर गुमने लगा उस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया चोर मेरिज गारडन में गुमते हुए उस जगए आ गया जहां दूले की मा मेहमानों के बीच जेवर पैसों से बड़े परस के साथ बैठी थी जैसा ही दूले की मा ने परस टेवल पर रखा उसी समय नावलिक चोर ने नजर बचा कर परस को पार कर दिया और आराम से टेलता हुआ मेरिज गारडन के बार निकल गया सचिन कपूर सचिन कपूर सचिन जी बताया क्या पूरा ममला है बसर अंजर जादी में गए थे आपने मित्र की बच्ची की तो उनके साधी में समारों में परस उनका था लड़के की माता जी का उनका परस चोरी हो गया लड़का था उसमें करीब शाथ लाग साथ लाग कैश थे साड़े पांच तोला जोलरी थी और दो समसंग के मोबाइल थे वो सब चल लगवाग की पार्डी थी और क्या पूरा महुंद यह सर दिल्ली से आई दी बरात और यह बैंक्यूट है वीनस बैंक्यूट होल वहां पे शादी समार होता दिन का लगवाग सब्सक्राइब लगा लगा लो दस दस लाग क्या सब्सक्राइब करीब 20 साल का लड़ा क्या था कैसे हुआ है शादी समार हो चला था हमें लग रहा था कि वो वेटर-वेटर है कोई काम कर रहा है अगल बगल रपैटा है वो dif लोग जी शुक्विंदर कहनेथी हैं निए उनके पर्स में समान सारा रकी बाटिवरागो के विम्स सुदिभी सभी ceso है किसी हो निचा जा था आजकर दीखाया थे अधसमें को ये मेरे में मेंत्र की लडगी की शादी इनकी ब restriction की चारी ति हर तो 283 ए 1 के पैल निच경 कुछ दिरवाद जब दूले की माँ को पर्स की आदाई तब है काय मिला जिसके बाद साधी में हंगामा मच गया और इसकी सूचना पुलिस को दी गई मौके पर पहुंची पुलिस ने प्रारंबिक जाच में मेरिज गाडन के सी सी टीवी की फुटेश को कंगाला जिसमें एक बच्चा पर्स को तमाम लोगों की नज़ से बचा कर चुरातर नज़र आ रहा है और उसे कंदे पटांग कर गेट के बाहर निकलता दिखाई दे रहा है उसके साथ एक और युवग भी साधी सावार में बाते करता देख रहा है जाए रहे कि युवग के सारे परी बच्चे ना पर सुड़ाया है हाला कि पुलिस ना मामलत दच कर लिया है चोरों की तलास में चुट गई है इसी मेर्ज गार्डन में चोरी की यह दूसी बार्दा बताए गई है इससे पहले वी चोर साधी में में बन कर गुशा था और गायब होकर मौजूद लोगों की नहीं बचा कर बेंक बेक चुड़ा कर गायब हो गयता हाला कि इस तरह की बार्दा सेयर में कोई पहली नहीं है लेकिन मेर्ज गार्डनों के लिए मौटी रखम लेकर भी सुख्चा के पुक्ते अंतियाम नहीं किया जाते एससे मेर्ज गार्डनों पर सुख्चा के सवाल खड़े हो गए है विक्की बेक्टवे बेंकट बीनिस गार्डन है वहां पर दिल्ली से पाड़ी आई थी सरदार्थ समाज की गार्डनों साधी समारों में कुई अग्या चोट मेले का परस उसने बाबर रखा उसने टेविल पर कुर्सी पर और कुई चुरा कर ले गया साथ लाग नगत और अंगोठी है और दो दो पड़े है अब सामान अब इसमें करूम हो जाएगा साथ आठ लाग का उसमें किसमें दो चोड दिखाई देगा है तो पुलिस का कारव पर पुलिस में अभी पाड़ी में बेजी गई है तलास गनली अरपाल सिंग को और तहां साथी ती और क्या बच्चे का भी जान का ही नहीं है अब जान के लिए उसकी बिमेजना जा रही है पुलिस पतारसी कर रही है सागरताल पर हो जाना हो रही आत्मत्या की घटनाओं को रोकने के उद्धेश से बाउनरी बाल बनाने और पुलिस चौकी बनाने की माम को लेकर भूखरताल पर बैटेट पत्रकारी यतेंद्र सिंग से मंतिर प्रदुमन सिंग तौमर मिलने पहुशे यहां बोड़ा पुलिस्का कह रहा है अचाना जी गहां है तर गोना प्रेश नहीं यहां पर रात को दूमेजार आदमी रहते हैं मरावर कस नहीं अब बात को पुएंट लगाजी अभी रात को फुए यह रहा है जबाए तो ददा यह सगर तालब जो दस्तार हो रही है वुकुट तालब बैठे हैं क्या किना है आपका इसको एक जो मारे संभानी साथी वु जहां पर जो द्रोट नहीं हो रही है जिसी निश्त रूप से मैं कल प्रसासर के साथ बात करके इनकी मांग का शमाधान करेंगे हम लोग और अब ही मुझे मुझे मालूम पड़ा तो यहां पर मैं सागरताल चौराए पर आया इनका हल चाल लेने आया और इनकी बात सुन कर दिया प्रसासर कार्वाई नहीं हो रही है मैंने अपने मुझे संग्यान में यह आया है इस पर जरूर कारवाई हम करेंगे इसी बीच अगर जो बहुत आला बैठे कुछ हो जाता तो उसे जिमनतार कौन रहेगा और किस तर से कारवाई के मैंने कहा अधिकारियों से बात करके पूरी टीम आएगी और जर्चा करेंगी और इनकी बातों का समाधान करेंगे इनका यह कदम बुलकुल सही है जन से वेक्त रूप मैं कैसे लिए बात हरा आदमी जो बात रखी है उन्होंने उन्हें सित्रूप से जो यहां आज दिन इसकी विवस्ता हम सब को करनी चाहिए में उनकी जो मांग है एक अच्छी आवाज उन्हें उठाई है जैसे कमाना जाए कि इसमें जैसे कि सुच्छा दूर पर ऐसे कुछ इसमेटी बगरा कुछ टेज रोसनी और कुछ कोता कोरो कि अपववस्ता होनी चाहिए गौलिया में अपरादियों के होसले बुलंद होते जा रहे हैं और उनमें पुलिस का डर भी खत्म होता दिक रहा है ताजा मामला सीतराम कॉलोनी का है जहां सरपंच के बेटे सतिस पर बदमासों ने तावात तोड़ फाइरिंग कर दी जिसके बाद घाया लियूबक को स्पताल में भरती कराए गया जहां उसकी हालत नाजुद बनी हुई है और चार से पांच बदमास बैक से आये थे फिलाल बेवाद की बज़े पता नहीं चल सकी है कोले का मंदिताना पुलिस पूरे मामले की जांच में जोटी हुई है पुलिस भी है पताने का लगाने का प्रयास कर रही है कि कहीं सरपंच की बेटों को राने तिक लड़ाई के चलते गोली तो नहीं मारी गई क्या रही है तो पलिस जांच के बादी इस बेश्ट हो पाएगा इस बगल से घरता तो जानती नहीं है आपके मांट जो मांट चार प्रफाइब है प्रफाइब नवासे गरोंगी गोर्जर है जो सिताराम कोलन में रहती है वहां कुछ लड़कों में बाद बाद हुआ तो जो लाखन लाखन सर्माएद धंशा का अभी सताब्दीपुरह में रहता है उसमें अपनी रिवाले पिस्टल से गोली मारी जो इनकी पीट में लगी है दूसरा ने के साथ में बता रहा है तेक वो फेरू डंडोती आ है तो वी से चुना यहां जाता है तो टीन अज्यात वोल लाएं कि आरोवन। परानी कोई आपकासमाती है तो बुखा मिले हैं इसकों पूड़के उनको अरुप मुपकाने के लिए अपने तरह बाई है गे तो देखेंगे ना अभी तो भई अभी तो अभी तो तकाली दच ले आएं जी काहल का नाम बताया नमने शक्तिस और कईया गुर्जर निवासिक घरोंगी मा शर्पंच आप मा या कुछ सर्पंच हैं मा शर्पंच हैं राजनेतिव लोग हैं गौलियर में एक विवाहित मैला की संदिक्त परिस्तियों में मौत हो गई दरसल शब्द प्रताब आश्रम के पास रहने वाली कुछवा परिवार की बेटी कविता कुछवा की लास घर में पड़ी मिली वे तीन साल से माई के में रह रही थी गौलियर में एक विवाहित मैला की संदिक्त परिस्तियों में मौत हो गई दरसल सब्द प्रताब आश्रम के पास रहने वाले कुछवा परिवार की बेटी कविता कुछवा की लास सुवे के समय करके कमरे में मिली वे तीन साल से अपने माय के मरे रही थी गड़ना की जानकरी प्लिस को लगी तुरंद बोड़ा पर प्लिस मौके पर पहुँच गई परिवार की कविता कुछवा के सवस्वाल पच्छ द्वारा उस पर जादू टौनों तांतिक क्रिया करवाये करते थे जिसकी बज़े से बेटे प्रिसन का सिकार हो गई प्लिस का कहिना है कि कविता की मौत किस बज़े से हुई इसका पता जाच पोस्ट मार्डम के बादी चल पाएगा लेकिन मेरत का कविता के प्रिजन ने जो आरूप लगाए है उसकी विजाच कराई जाएगी खुद भी गई तैयार होके दिन बर से कह रही है आज मैं बहुत खुस हूं भाईया की सगाई हो रही है और अपने बेटे के लिए लड़की देखने गए थे मौनी क्या कहते हैं लड़की देखके आए रात को दस साड़े दस बज़े आए चेंच किया उसने बच्चों का भी चेंच किया और बस कूलर के आगे बैटी के थोड़ी अवा ले लूँ काभी दूर बैटी थी कूलर से तो बीच कमरे में एक दम है न एक दम क्या कहते हूं उसको है न ऐसा लगा हमको को कोई कुद देखके जैना चिलाई है पर आवाज नहीं निकल पाई म सब्सक्राइब करता है तो क्या लगता है कैसे मोटी हो जाती है नहीं को प्यास ही लगता है इन नहीं है न खुछ बेजाया ॉदर से चैलेंज करते थे जे कोट में आते तारीक कन्य स्यानों को लेके आते थे कि यहां सब्सक्राइब को बार बार चनोती देते थे कि हम ले जाएंगे तब भी माट डालेंगे इसको बहुत बार देखाया मैंने अफस्तार ही तो उस पर से मेरे कर्मांग उसकी पीम कराने में आया हूं और बात पीम के रिपोर्ट होगी करा रहे हैं तो बाद में आएगा जब पता पड़ेगा यहांच के दौरान उपर निच्छे करामदा स्थाना बावड़ा पूर्ट होगी पीम करा रहे हैं केंद्रे क्रशी मंति नरिन सिंग तोमर एक दिन के प्रवास पर मुरैना पहुचे इस दौरान उन्होंने राम प्रशाद बिस्मिल म्यूजियम का निरक्षन किया तोमर ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कई मुद्धों पर अपने विचार रखे तीन तलाग से संबंदे अत्या देश हम लोगों ने जारी किया था वो पिछले बार लोग सभा में पास हुआ राजी सभा में पास नहीं हो सकत कल फिर नए सत्र की सुवात हुई तो बिल का इंट्रोड़क्षन होना था उस लोगों ने विरोध किया बद्दान हुआ ज्यादा मत सर्कार के पक्षम थे इसले वो बिल इंट्रोड़ीफ हो गया तीन तलाग के बिल को ना तो व्यक्ति से जोड़ना चाहिए ना धार्म से जोड़ना चाहिए ना मजब से जोड़ना चाहिए ना विरादरी से जोड़ना चाहिए तीन तलाग का बिल नारी नियाए नारी सम्मान और नारी के इंसाफ का बिल है इसलिए इसको मानवी दुरिष्टिकों से लेना चाहिए हमारी हजारों मुसलिम बहने देश गर में तीन तलाग से भीड़े थें उनका जीवन परवाद हो गया है सरकार उनके जीवन को आवाद करने की दुरिष्टि से और आने वाले कल में किसी बहन के साथ इस प्रकार का अन्याए ना हो या सुनिशिन इस बली के मात्यम करना चाहिए राज्यसभा में पास होने की कैसी हम आसा करते हैं कि जब लोगसभा में पास होगा उसके माद राज्यसभा में जाएगा तो राज्यसभा में भी इसे समखत लोग दें ऐसी में सबसे अपील करना चाहिए मद्यप्रदेश की सरकार में काफी उह पोह की सिती है क्या सरकार गिर सकती है चानून की पूरी तरह हैं किसी भी सरकार को फेल होने में कम से कम गाई साल का वक्त लगता है लेकिन ये सरकार चाट पाच महने में ही अस्पंता के गजार पर खड़िये मद्यप्रदेश में कानून विवस्ता की इस दी कूरी तरह चौपव हो गई है और मदबुर्देस में विकास के काम सभी बंद कर दिये गए हैं किसी भी अधो सरुषना के किसी भी काम का कोई पेमेंट नहीं किया जा रहा है पूरे मदबुर्देस में अप्रा तफ्री है और कांग्रेस अंतर के लिए से ग्रस्त है तब सरकार रहेगी और तब गिरेगी यह कहा नहीं जा सकते महिला इवं भाल विकास मंत्री श्रीमती इमर्ती देवी ने जंसमस्याओं के निराकरण के लिए जंता दर्वाल लगाया इस दोरन कलेक्टर रूराग चौदरी सहीद वरिस्ट प्रशासनिक अधिकारी मौचित रहे हमारे जो स्ट्रीम है उन्होंने अच्छा काम किया है कि यहां पर उन्होंने एक स्मार्ट क्लास को भी डेवलफ किया है स्ट्रीम हम लोग को कि सरकारी स्कूलों की जो लोग आना नहीं चाहते हैं और केवल जो आदमी उत्रा साधन संपने नहीं आता है इसलिए आप देखने हो हर बार आटीम एड्मिशन को लेकर भी फाइट होते हैं कि इस स्कूल में जाना उसमें जाना है तो सरकारी स्कूल में तो उन्हें अच्छा करके दिखाया है हमने पूरे जिले में एक एक करके फिर आप अगनवाडियों को भी टेक अप करें जासे अपने प्राइवेट होते हैं जैसे अच्छे लेवल का आगनवाडी को भी टेक अप करेंगे और एक स्टार्ट भी आए या टीवी लगाना ऐसा निए कि उससे स्मार्ट वाता है हमारे अमले को मेहनत करना पड़ेगा लेकर अपने अमले को भी इतना बता देना चाहते हैं कि हम आपके साथ खड़े हुए हैं अब आपसे मेहनत भी करवाएंगे अब आपकारी यह बच्चों के दिलाएंगे क्या ने इसमें हमारा मैं हमेशा यह बोलता हुँ ना हमारे सबसे अच्छा सिस्टम यह रहता है कि हम इस इस स्कूल से अगले एक तो सालों में सेलेक्शन करके दिखाएं अभी भी आप देखें जितने आईटी नों सारे सरकार इंडिया के जो सबसे अग्रणी में से वह सरकारी है मलब जो चीजे सरकारी में सरकारी सिस्टम भी बैस्ट हो सकता मैं यह बता रहो हो और समय स्कूल में इसको अदुषक में पढ़ें हम टीचर से यह आपने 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 पढ़ाय कि तना है आपके एक्सकाश को बच्च सब्सक्राइब करना चाहते हैं अभी माबाब घर में जाते हैं उनको लर्निंग आउटकम प्याम फोकस करना चाहते हैं यह हमारे जसे आपने देखा होगा अबाइद करौनी के संब्सक्राइब में माननी है करें वह जाते हैं आज हम लोगों ने दो नेन यह तो जो प्रावधान नामतर्ण वाले वह यथावत हैं किसी भी नामतर्ण किसी प्रकाल की रोक नहीं है कल से नामतर के कारवाई भी करेंगे और इसके यहां पे और संग्याने बाद आए दिकिस्तिक आदार पर रश्टी हो करेंगे करवाई करेंगे करेंगे लोग सब परसान हैं पूरी जिन्दगी के जमापुजी दूबी हैं हमारे यहां पर इशू आया था कोडिनेशन के इशू बिदे तो मानिय मंतरी जी के के द्वारा वहां पर दूसरे साहे केंतरी की पदस्तावना कर दी दूसरे यहां जमीन एक पर की है अगर भाविश में होता तो आँ कारवाई करेंगे कोई भी कोई भी व्यक्ति नगरपालिकाम आ सकता है कोई भी आदमी चूटिया आपके आपके बर्शद भंग हो गई है किसी मिस्तिती में पोई जो अधिकरित नहीं है वो किसी पुर्सी पर नहीं बढ़े है यह थी अब तक के कुछ खास कबरें अब होगी आपसे कल मुला का तब तक लिए नमस्कार